कि न्यू चेप्टर में हमारा जो टापिक है वो है प्रतिरक्षा या जिसको हम बोलते हैं इम्मुनिटी है ना इम्मुनिटी क्या चीज होती है जैसे कि एग्जाम्पल हम लोग लें डेली लाइफ में कि हमें जुखाम होता है इसके वज़े से होता है राइनो वाइरस की होता है कि हमारे शरीर के अंदर कैपेबिलिटी होती है उस राइनो वाइरस को मारने की हमारे शरीर के अंदर खुद में कैपेबिलिटी होती है कि वह क्या कर सके शमता होती है कि वह किसी भी रोग से लड़ सके और उस रोग का जो कारक है उसको क्या कर सके नश्ट कर सके तो अंदर शम्ता पाई जाती है रोगाणूओं को यानि जिनकी वज़े से हमें रोग होते हैं उन्हें क्या कहेंगे हम रोगाणूओं तो रोगाणूओं को नश्ट करने की ठीक है तो शरीर की यह जो शम्ता होती है हमारी यह क्या कहलाती है प्रतिरक्षा कहलाती है यह immunity कहलाती है कि मानव शरी कि वह शमता जो हमें रोगाणों से लड़ने में मदद करती है या रोगाणों को नश्ट करती है वो शमता क्या कहलाती है प्रतिरक्षा कहलाती है फिर आता है प्रतिरक्षा विज्ञान या immunology किसे कहते हैं तो immunology जो शब्द है बेटा लेटिन भाषा जो शब्द है उससे बना वहा है जिसका मतलब होता है विसी तो इमने टी जो होती है या प्रती रक्षा विज्ञान या जो इम्ट sparkling जी विःग्यान की वह जिसमें हम किसके बारे में पढ़ते हैं प्रती रक्षा के बारे में पढ़ते हैं प्रती रक्षा तंत्र के बारे में पढ़ते हैं वो विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है प्रती रक्षा विज्ञान कहलाती है अब यहां पर बात आती है कि प्रती रक्षी तंत्र क्या होता ह यानि हमारे शरीर में अंगों का ऐसा समूह अंगों का या ग्रंतियों का समूह जो रोगों से व रोगानूं से लड़ने की शम्ता प्रदान करता है ठीके अंगों का ऐसा समूह या ग्रंतियों का ग्रंति भी होती है और अंग भी होते हैं तंत्र कहलाता है और प्रतिरक्षा या इम्मिनिटी किसे कहेंगे हमारे शरीर की वह शमता जो हमें रोगों से लड़ने में क्या करती है मदद करती है यह रोगों से बचाती है वो शमता हमारी प्रतिरक्षा कहलाती है फिर आता है प्रतिरक्षा विज्ञान जिसे हम कहते हैं इम्मिनलोजी ठीके तो इम्मिनलोजी का मतलब होता है कि जी विज्ञान की वह शाखा जिसमें हम किसके बारे में पढ़ते हैं प्रतिरक्षी तंत्र के बारे में पढ़ते हैं प्रतिरक्षी तंत्र कैसे काम करता है ना कैसे हमें रोगों से बचा रहा है उसके बारे में कहलाती है प्रतिरक्षय विज्ञान या इमिनलोजी कहलाती है पॉशन है कि जो इमिनलोजी के फादर है प्रतिरक्षय विज्ञान के जो फादर है वो कौन है तो आंसर इस एमिल बॉन बैरिंग नामक जो व्यक्ति है वो प्रतिरक्षय विज्ञान के क्या कहलाते हैं जनक कहल लतन हैं तो यह आपके 30 कzdये ने प्रति-ऐन विज्ञान की तो यहां का विद्ञान की विज्ञान प्रदान करता है और रोगों से लड़ने की जो शमता है हमारे शरीर के अंदर वो क्या कहलाती है प्रतिरक्षा कहलाती है इम्मिनिटी कहलाती है ठीक है समझ में आ गया उसके बाद आता है एक चीज है एक ठोरी है यह हम बोले संकल्पना है कि स्वयम एवं पराय की संकल्पना यह क्या चीज होती है स्वयम एवं पराय की संकल्पना से मतलब है बिटा कि प्रतिरक्षी तंत्र जो होता है उसमें यह capability होती है कि हमारे शरीर का जो अपना भाग होता है उसको तो पहचान लेता और जैसे ही कोई बाहर से कोई चीज आ गई है ना तो उसको क्या करेगा वो प हम कल्पना जैसे अगर एक एक्जांपल में लेती हूं कोई भी वाइरस है है ना अब वाइरस का निर्माण किस से होता है यहां पर अंदर इसके डी एने पाया जाता है बाहर प्रोटीन का आवरण पाया जाता है जिसे हम कैप्सीड कहते हैं ठीक है तो प्रोटीन से और डी है प्लस प्रोटीन है कि नहीं को जो अपरोटीन को निश्ट्र करेगी तो capability होती है हमारे प्रतिरक्षितंत्र में कि जो already हमारे शरीर के अंदर उपस्रित है यानि वो उसे अपना परिवार का सदस्ची मानता है कि यह तो मेरा अपना है और जैसे ही कोई बाहर से आया है तो यही चीज़ है Swamamon Parai की संकल्प ना अब जैसे पहोगी एग्जामपल मैं लेती हूँ कि जैसे किसी व्यक्ति के kidneys खराब होगई थीकर खिड्नी किड्नी में और नेफ्रोन पाए जाते हैं व्रक्रानों पाए जाते हैं फो जो नेफ्रोन है उसे ही मिलका है इस ब्यक्ति के अंदर हम इस बी पर्षन की क्या करेंगे रहें दो प्रतिरक्षी तंत्र क्या करेंगा पहचान लेगा कि नहीं हमारे शरी के चिड़नी नहीं है किसी और व्यक्तिकी है तो फटाफर उसके अगेंस्ट क्या करेगा एंटी बोडी बनाना शुरू करेगा यानि उसको मारने के लिए उसको नश्ट करने के लिए जो है वो क्या करेगा जो रिक्वाइट जो प्रोटीन होते हैं वो बनाना क्या कर देता है शुरू कर देता है बाकि है तो यह भी किड्नी और यह भी यह भी मनुश्य के लेकिन फिर भी प्रतिरक्षी तंत्री के अंदर यह होती है कि वह अपने शरीर की चीज़ों को पहचानता और बाहर सच है सेम बेसी चीज़ आई हो लेकिन उसको जल्दी से एक्सेप्ट नहीं करता तो यहीं कॉंसेप्ट प्रतिरक्षी तंत्री हमारा होता है तो देखो प्रतिरक्षा तंत्र के प्रकार दो प्रकार हम लोग दो प्रकार से इसको डिवाइट करते हैं ठीक है पहला आता है सहज जिसे हम कहते हैं जन्म जात या जिसे हम कहेंगे प्रकति ठीक है जन्म जात प्रकति या सहज या अनुवांशिक भी कह सकते हैं दूसरा आता है उपारजित प्रतिरक्षा थीक है अब क्या difference से दोनों में सहज चू प्रतिरक्षा होती है इसके अंदर क्या होता है यह हमें कपसे मिलती है हम जब जन्म लेते हैं हमारे जन्म के साथ हमारे अंदर क्या होती है उपस्ते कोटी है जन्म जात होती है उपारजित जिसे हम यानि रोगों से लड़ने की जो शमता होती है हम जब पेदा होते हैं तब से हमारे साथ होती है तो वो क्या किलाएगी सहज और रोगों से लड़न उसके अंदर भी हम लोग क्या करेंगे प्रकार पढ़ेंगे जैसे की पहला प्रकार आएगा शारिरिक अवरोध ऐसी कुछ अवरोध होते हैं जो रोगानुओं को हमारे शरीर में प्रवेश करने से रोखते हैं तो पहला है तो अच्छा दूसरा है स्लेश्मी जिल्ली ठीक है और तीसरा है इसके अंदर जो बुखार आती है ना हमें शारीरिक स्थ्राव ठीक है यह तीन आएंगे किसमें शारीरिक अवरोध में जो भुखार हो नेक्स इसके प्रकार में आएगा फिर आता है पूरब कंत्र तीसरी जो कैटेगरी होती है वो आती है आपके भक्षानवित अवरोध और प्रदाह अवरोध और यह जो बुखार आना आता है वो जाएगा प्रदाह तो यह पहला प्रकार यह जो है सहज यानि जन्जाद जो प्रतिरक्षा होती है उसके अंदर हम लोग पढ़ेंगे शारीरिक अवरोध में हमें तीन चीज़ा पढ़नी त्वचा स्लेश्मी जिल्ली शारीक इस्टाव फिर पूरक तंत्र पढ़ेंगे फिर हम भक्षानविक अवरोध और फिर आएगा आपके प्रदाह अवरोध है ना फिर उसके बाद उपारजित प्रतिरक्षा है उपारजित प्रतिरक्षा जो है वो दो तरीके की है पहला है सक्रिय और दूसरा है निश्क्रिय सक्रिय में दो आएगे निश्क्रिय में भी क्या आएंगे दो आएंगे सक्रिय में जो दो प्रकार है वो कौन से है प्राकतिक हो जाएगा और दूसरा होगा क्रित्री प्राकतिक और क्रित्री और इधर भी प्राकतिक और क्रित्री ठीक है तो यह जो चीज़े हैं हमें इनत्र नहीं लिखा रहेगा ते दो प्रकार उते हैं सहच और उपाजित प्रति रक्षा सहर जो हमें जन से हमारे अंदर होती है रोगों से लणने की शम्ता जिसमें हमको क्या पढ़ना है शारी कवरोथ के बारे में पढ़ना है त्वच्चाश, शलेश्मी, शारीकस्त्रा, फिर पूरग, फिर बक्षानवी कवरोथ, फिर प्रदाह, यह दर है जान रखना यह आजयति रक्षा जो जन के पाष्च थ मनें अश्छात कर थे हैं रोगों से लच निसके दो प्रकार होते हैं सक्री और निष्क्री शक्री इपटी इपट कृकर smack 250 और कृत्रिम और निष्क्रिक के दो प्रकार प्रकर प्रकार सी ठीच कि हम लोग केwed है जो प्रकार का पढ़े